नमस्कार जी दोस्तों, आप सभी को मेरा इस यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं और दसरा के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं। भगवान सदैव आपके ऊपर कृपा बनाए रखें। आज हम आलोचना करने वाले हैं कि हिंदी प्रवेश परीक्षा CUTTAK के लिए प्रश्न कैसे इस साल आए थे और कैसे आते हैं। आज हम उसी को बहुत ही बारीकी से आलोचना करने वाले हैं। इस साल के प्रश्न को देखने के बाद हमें पता चल जाएगा दोस्तों कि प्रश्न कैसे आते हैं। तो चलिए आलोचना की ओर आगे बढ़ते हैं बिना समय नष्ट किए हुए। पहला प्रश्न, प्रत्येक देश का साहित्य वहाँ की जनता की चित्तवृत्ति का संचित प्रतिबिंब होता है, यह उक्ति किसकी है? इसका सही आंसर होगा दोस्तों रामचंद्र शुक्ल। दूसरा प्रश्न है, इनमें से कौन सा वक्तव्य रामचंद्र शुक्ल का नहीं है? इसका सही आंसर होगा दोस्तों ए, जो लोग हिंदी हिंदुए को केवल खड़ी बोली कहते हैं वे दिग्भ्रमित हैं और जो लोग हिंदी का इतिहास अस्सी वर्षों का मानते हैं वे इतिहास बोध से च्युत है। इनमें से कौन अलवार संत नहीं है? इसका सही आंसर होगा बी चेरिप्पन। अष्टछाप की स्थापना किसने की थी? इसका आंसर आप जानते होंगे दोस्तों, इसका आंसर होगा विठलनाथ। तुलसी का सारा काव्य समन्वय की विराट चेष्टा है। इसका सही आंसर होगा हजारी प्रसाद द्विवेदी। इनमें से कौन ज्ञान मार्गी संत कवि हैं? इसका आंसर होगा ए शेख फरीद। रीतिकाल का सम्यक प्रवर्तन केशवदास द्वारा भक्तिकाल में ही हो गया था, यह उक्ति किसकी है? इसका आंसर होगा सी विश्वनाथ प्रसाद मिश्र। रानी केतकी की कहानी के लेखक कौन हैं? इसका आंसर आप जानते हैं दोस्तों, ईसा अल्लाह खां। प्रकाशन वर्ष के आधार पर हिंदी की निम्न पत्र पत्रिकाओं का कौन सा क्रम सही है? इसका सही आंसर होगा बी। जन्म के आधार पर छायावादी कवियों का सही क्रम है प्रसाद, निराला, पंत, महादेवी, यानी इसका आंसर होगा डी।
इनमें से कबीर वाणी का कौन सा संग्रह श्री क्षिति मोहन सेन द्वारा संपादित है? कबीर ग्रंथावली तो श्याम सुंदर दास जी के द्वारा संपादित हुई है। कबीर रचनावली अयोध्या सिंह उपाध्याय के द्वारा, बीजक धर्मदास के द्वारा, कबीर के पद इसका सही आंसर होगा डी। निराला की कौन सी कविता लंबी कविता की श्रेणी में नहीं आती है? इसका आंसर होगा सी, जूही की कली। दीपक के जलने में आली, फिर भी है जीवन की लाली, किंतु पतंग भाग्य लिपि काली, किसका बस चलता है? यह पंक्तियाँ किस कवि द्वारा रचित है? इसका आंसर होगा मैथिली शरण गुप्त। अधम ते अधम अति नारी, तिन्हा मह में मति मंद अधारी। तुलसी की यह पंक्ति किस पात्र द्वारा कही गई है? इसका आंसर होगा सबरी। इनमें से कौन सी कविता अज्ञेय की नहीं है? इसका आंसर होगा सी, अंधेरे में। इनमें से कौन सा निबंध हजारी प्रसाद द्विवेदी का नहीं है? इसका सही आंसर होगा डी, कछुआ धर्म। प्रेमचंद को उपन्यास सम्राट की संज्ञा किस विद्वान ने दी थी? इसका सही आंसर होगा बी, शरद चंद्र चट्टोपाध्याय। प्रकाशन वर्ष के आधार पर प्रेमचंद के उपन्यासों का सही क्रम निर्धारित कीजिए। इसका सही आंसर होगा डी, सेवा सदन, रंगभूमि, निर्मला और कर्मभूमि। इनमें से कौन सा निबंध महादेवी वर्मा का नहीं है? इसका सही आंसर होगा बी, श्रद्धांजलि के दो फूल। प्रकाशन वर्ष के आधार पर हरिशंकर परसाई की रचनाओं का सही क्रम निर्धारित कीजिए। इसका सही आंसर होगा सी, सदाचार का ताबीज, विकलांग, श्रद्धा का दौर, कहत कबीर, पाखंड का अध्यात्म। भाषा की सबसे छोटी इकाई है। इसका सही आंसर होगा सी, ध्वनि।
श ध्वनि है। इसका सही आंसर होगा बी, मूर्धन्य, अघोष, अल्पप्राण और संघर्षी। संयुक्त व्यंजन वर्ण ज्ञ बना है। इसका सही आंसर होगा डी, ज प्लस न्य। अतएव का संधि विच्छेद है। इसका सही आंसर होगा डी, अतः प्लस एव, अतएव। पवन चक्की कौन सा समास है? इसका सही आंसर होगा सी, मध्य पदलोपी तत्पुरुष। समानार्थी शब्द का चयन करें। स्वतः। इसका सही आंसर होगा सी, स्वयं। कौन सा शब्द पुल्लिंग है? इसका सही आंसर होगा सी, जल्दी। भालू का बहुवचन शब्द है। इसका आंसर होगा ए, भालू, क्योंकि भालू का कोई बहुवचन शब्द नहीं होता है। इस बात में कौन सा विशेषण है? इसका आंसर होगा डी, सार्वनामिक। क्रिया के मूल को क्या कहते हैं? इसका आंसर आप जानते हैं, इसका आंसर ए ही होगा, धातु। संबलपुर भुवनेश्वर से 300 किलोमीटर दूर है। कारक की पहचान कीजिए। इसका सही आंसर होगा बी, अपादान कारक। इनमें से देख धातु का द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया रूप है। इसका आंसर सी होगा, दिखलवाना। राजनीति अब एक व्यवसाय बनती जा रही है जो गुंडागिरी के बल पर चलती है। किस प्रकार का वाक्य है? इसका सही आंसर होगा बी, यानी मिश्र वाक्य है। उल्टी गंगा बहाना मुहावरे का उचित अर्थ चयन कीजिए। इसका आंसर होगा ए, परंपराओं के विपरीत कार्य करना। आज का अंतिम प्रश्न है, हाथ मलना मुहावरे का अर्थ है।
इसका सही आंसर होगा बी, पछताना। तो वीडियो को अंत तक देखने के बाद आप सभी को कैसा लगा दोस्तों कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि इसी तरह मैं आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो, परीक्षा उपयोगी वीडियो लाती रहूँगा और आपको इससे फ़ायदा मिलती रहेगी। तो चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।